कि अब देखिये मिबेये चयलेने पूरी कर लिया है चयलेने पूरी करने के भाद मैंने यह 45 फंदे इस लाई में ले लिया और 45 फंदे सिलाई में लेंगे comparison सत्वुसाह आप हम यह वाना कर बनाएंगे मिले करता बन करनाओंगे एक जो देन चार पांच छे साथ नो और एक ये दस हमने 45 फंदे इदर लेने हैं 45 इदर लेने और 11 फंदे हमारे ये बीच में बच जाएंगे ये 11 फंदा हमारा इस सलाई में है इसका हमने दो का एक कर देना है ऐसे करके फिर हम यहीं से इसको दागे को अगे ले जाकर इसे हम ऐसे मौग लेंगे और इसे हम ऐसे बिना मुना उतार कर फिर हम दस फंदे बुरेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और यह हमारे यह बिना मुना हुआ था एक दो तीन चार पांच दस फंदे हो गया है अब हम फिर इदर दो का एक करेंगे यह हमरे ग्यारा पंदे हो गया है एक दो तीन चार पांच अम फिर यहां से इसको मौग लेंगे मौगने के बार हम अगे लएंगे मौगने बार हुआ कर हम इस दर को ऐसी उतारेंगे फिर हम फिर हम अपने दस फंदे पुलेंगे दूं तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, और एके दस, यह हमारा ग्यार्वा फंदा है, इस ग्यार्वे फंदे को और इधर से भी हम एक फंदा लेंगे, फिर हम दो का एक करेंगे, हम फिर इसको वापसी मोड लेंगे, ऐसे ही फ्रेंड्स हम जब इधर से इसे लाई निकाल यह हम लेंगे, गयार्वा फंदा इसका और इसका लेंगे फिर इधर से भी हम ऐसी एक फंदा इसका लेंगे, ऐसे हम पोरे घ्र दोनों तरफ से पूरेठा देंगे देखिए हम ने अने सारे ये सारे बंदे गटा दिए हैं गारों पंदे kalian एक पंदा ऍसके सब्सकोरा एक इसे लेके बंढ fill कर देंगे कि अपने के लिए वाड निकाल के कि अब हम इसका यह बाट पनाएंगे पीछे बाट कि पीछे बाट बनाएंगे इसके लिए इस तो हमारी एंडाई ने बनी हुई है इन में इसे हम एक फंदा उठाएंगे कि यह ग्यारा बंदा दोनों को लेकर हम यह ऐसे बंद कर देंगे फिर हम माके बंदा बादा करेंगे फिर हम इसको बिना मुना उतार लेंगे फिर यह सलाई बनने के बाद कि फिर हम इदर से भी ऐसे ही करेंगे जैसे इसकी यह लाइन दिख रही है यहां से हम इस फंदे को पकड़ेंगे और हमारा जो यह लाश्ट वारा फंदा है इन दोनों को हम ऐसे घटा देंगे फ्रेंद्स हम यहां तक एक ग्रीन ग्रीन तक ऐसे ही कर लेंगे जेकर फ्रेंट्स हम अपने यह बना लिया है इसमें हमें आहर बार 11-1 फंदे के साथ इधर से एक इस लाइन में से लाश्टका एक इसको ऐसे बूलने के बाद देखिए अमने यह 10 बंदे उल्टे यह हमारा गयर्मा पंद फंदा है इसको हमें इस पर इसके उतार कर इसको आएपनदा है कि इसको ऐसे उठाएंगे और यह कर देगे कि करके अब हम आगे इसकी सिद्धी साइब सिद्धी साइर भी प्रेंड़न हम यह पूरे उल्टे निकाल के इदर से हम यह वाला फंदा उठाएंगे और फिर दो का एक कर देंगे कि यहां दोनों पुरी ने लाइने कर लेगे हैं अब यहां से लास्ट ने जो हमारे जाली बनी हुई है इसके यहां से फिर्णा ऐसे उठाएंगे और इसके आफं़े से नों को गटा देंगे अब हम अपनी ये जाली डालेंगे यहाँ पर इसके लिए हम पहला फंदा ऐसे उतारेंगे फिर आके दागा करके दो फंदो गार एक करेंगे फिर आके दागा करके दो फंदो गार एक करेंगे फिर दागा करके दो फंदो गार एक करेंगे फिर अग्यदा का हब कर दोग दो बार एक करेंगे और इसे बस ही अब इस बीड़ों से पर उदाद कर कर जाली आपस में जाली आजाए अब हम यह स्लाई पूरी ओल्टी हीट निकाल लेंगे जो हमारी दो लेने हैं इसमें से हमें वाला यह वाला उठाएंगे और इन दुनों को हमें इन दुनों को हम आपस में गटा देंगे यह हमारा एक हो जाएगा अब हम इसको फिर देखे हैं हमारी जाली पड़की है जैसे यहां पर जाली आई है ऐसे यहां पर आगई है अब हम इस पर देखो बिना बुना उताएंगे फिर हम यह ऐसे करके फ्रेंड्स हम अमक्नी यह दो लेने पूरी कर लेंगे यहां से फंदा उठाएंगे इसके साथ अब हम लाश्ट में आ गया है इस पंद्धे को इस पर ले कर अब हम इस दाके को यहीं पर छोड़कर और अब हम हरादा का कद लेंगे हरादा के से करेंगे अब हम इसको उटी-उटी सलाई निकाल लेते हैं जैसे हमने पहले साइड से उठाए हैं ऐसे उठाके इसको उठारके लेंगे एक इसकी बड़न को कि अधर देते हैं आपनी जाली तब यह पांच लेने निकाल लेते हैं अब देखिए फ्रेंड्स हमने on yeah यहां पर जाड़ी डाली झावन अपर परीया में को बंकर देंगे चैनर तो करेंगे लिए अब हमारे ग्यारा फंदे हैं अब इनको ऐसे बंद कर देंगे इस बंद को हम इस दूसरे स्लाई पे लेके और इसमें इस एक बंदा लेके इस दुन्नों को हम ऐसे कटाते रहेंगे जिससे हमारे ये बंदे बंद हो जाएंगे अब हम यार लास्ट में लास्ट में हम यहां से इस बंद को ठाएंगे इसके साथ ऐसे बंद कर और इसे हम ऐसे उपर से बतार देंगे फिर हम एक फंदा लाक्यवरी पड़ी में से लेंगे और इन दुन्नों को हम एक कर देंगे इसे लेके इन दुन्नों को हम एक कर देंगे हुआ है हमारे सारे बंदे गट गए है अब हमारी यह सोक्स पूरी हो गई है अब इस दाके को यहीं पर काट देंगे और इसको हम ऐसे यह पर पक्ता कर देंगे पक्ता करने के बाद अब इस दाके को हम करोशिय से ऐसे अंदर हीच लेंगे इसे हम सोका निच्चे तक ले जाके और जो हमारा यह वाइट दाका है इसको भी हम काट लेंगे वाइट दाके को भी अब हम इन दोनों में दोनों को जोहिन कर देंगे यह पर पक्का कर देंगे जो हमारा यह वाइट दाका है इसको भी हम अंदर करोशिय के साथ है ऐसे पक्का कर देंगे इससे फ्रेंट्स यह दाके फिर बाहर नहीं निकलते है इसको यहां से भी कट कर देंगे इसको देशे फ्रेंट्स यह हमारी सोक्स बन गई है इसको प्लेंजर तो यह देखिए अब हम इसमें यह करोशिय से गना कर दोरी डालेंगे अब हम यह दोरी बनाएंगे इसके लिए हम दागे को उनको दो तारी कर लेंगे देखिए दोरी को पहले हम यह अंदर लेके जाएंगे और यह यहां पर यह हमारा वह है जॉइंट है यहां पर ऐसे हम यह दागा ऐसे जॉइन कर देंगे यह यहां पर इसमें गाट माल देंगे इसके बाद हम यह दागा है इससे यहां पर चैन बनाने शुरू करेंगे और ऐसे हम चैन बनाते जाएंगे जितनी हमें चाहिए इस सॉक्स के लिए यह देखिए यह मैंने बना लिए इसे आप ऐसे रख के चक कर सकते हैं कि आपके सॉक्स जितनी है या नहीं है उसके बाद यह से थोड़ा रंबा कर दीजिए और यह जो आपके छेद है इसमें से आप ऐसे बार निकाल के एक में से बार निकाल लिए अगले में से अंदर ढालिए ऐसे ही करते हुए आप यह पूरी निकाल दीजिए इजिए देखें मैंने यह डूरी ढाल लिए उसके पाद हम यह अंदर लिए और यहां पर यह थागा बचा है उसे हम यहीं पर इसी से पका कर देंगे इसमें से भी यही थागा बहार निकाल लेंगे फिर इसे ऐसे ही करेंगे इसमें से खीच देंगे इसमाल पक्रोगया उसके बाद हम एक्स्ट्रा थागा काट देंगे इसे हम नीचे पका कर देंगे अब हम यहां वाली डोडी बनाएंगे उसके लिए ऐसी दोड़ डबल करके हरा धागा लीजेंगे और यहां वाली डोड़ी बनाएंगे इसमें पहला नोट बनाएंगे और चेन बनाते रहिए जितने आपको लेंध चाहिए उसके अकॉड़ेंगे इसमें यह डोड़ी बना लिए अब मैं इसमें यह डोड़ी डाल दूंगे जैसे हमने यह वाइट वाली डाली है स्टार्टिंग का हिसका इसका यह जो फर्स्ट लोग है यहां पर छोड़के अपरे पिछे डाल दीजे यह देखिया हमारी यह सोंक्स तयार हो गया जब क्रोंगे अलोंगे सामी खाली है